नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी एस्पिरेंट्स का इस Iconic Aspirants पे। साथियों, आज यह आपका प्रैक्टिस सेट नंबर सेकंड है। इससे पहले आपका प्रैक्टिस सेट वन अपलोड कर दिया गया है, तो जो साथी नहीं देखे हैं उसको भी ज़रूर से देख लीजिएगा। आज हम प्रैक्टिस सेट नंबर सेकंड का अध्ययन करने वाले हैं और यह आपका social science का प्रैक्टिस सेट चलाया जा रहा है। अगर कोई विद्यार्थी किसी अन्य विषय से तैयारी कर रहे हैं स्टेट का और देने वाले हैं तो आप लोग भी कमेंट कीजिएगा, उनके हिसाब से भी तैयारी करवाया जाएगा। ठीक है, साथ में यहाँ पे शिक्षक भर्ती को लेकर सारे अपडेट, सारे तैयारी करवाए जाते हैं। सी टेट हो गया या फिर किसी भी एग्ज़ाम की अगर हम बात कर ले तो सब कुछ यहाँ पे तैयारी करवाया जाता है शिक्षक को लेकर। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज प्रैक्टिस सेट नंबर सेकंड की। और जिन साथी को इसका पीडीएफ चाहिए वो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेंगे, आपको पीडीएफ वहाँ पे मिल जाएगा। सबसे पहला प्रश्न यहाँ पे कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है। आपका स्टेटमेंट वाला यहाँ पे क्वेश्चन है सबसे पहला, और इसमें अगर हम बात कर लें सबसे पहला प्रश्न का उत्तर का, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, हरमटन जो है ये सऊदी अरब जो है बिल्कुल गलत है। ठीक है, तो हरमटन कहाँ है, क्या है, समझिएगा। हरमटन जो है साथियों यह क्या है, तो एक गर्म एवं शुष्क स्थानीय पवन है जो कि कहाँ पे पाए जाते हैं, तो याद रखना है यह इसका उद्गम जो है यह सहारा के मरुस्थल से होता है। और याद रखना है इससे क्या कहा जाता है, तो इसे डॉक्टर हवा भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट प्रश्न कहता है आपका, जनसंख्या वृद्धि के स्वरूप में कालावधि में घटित क्रमिक प्रति परिवर्तन को कहा जाता है। क्या कहा जाता है, तो याद रखना है इसके इसे कहा जाता है जन जनकांकीय विभव कहा जाता है। ठीक है, क्या कहते हैं, तो जनकांकीय विभव कहा जाता है। और याद रखना है जनसंख्या में परिवर्तन की प्रक्रिया को तो जनसंख्या संक्रांतित भी कहते हैं। ठीक है, तो दो तरह के बातों को आपको याद रखना है, कहीं संक्रांतित भी देखने को मिलेगा और कहीं विभव भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर हम बात कर लें तो कहता है निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है। तो इसमें से कौन सा युग्म सही नहीं है, तो प्यारे साथियों आप लोग जरूर से बताएंगे। और यह अगर हम बात कर लें इसके राइट आंसर का, तो यह आपका होगा तांबा। तांबा ऑप्शन नंबर बी जो है यह क्या है, तो यह सही नहीं है। देखिए वेनेजुएला पेट्रोलियम उत्पादन देश है और तांबा चिली में सर्वाधिक उत्पादित होता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, वेनेजुएला। वेनेजुएला जो है यहाँ पे क्या उत्पादित होता है, पेट्रोलियम, जो कि यह बिल्कुल सेकंड नंबर गलत है। आगे बढ़ते हैं, कहता है निम्नलिखित में से कौन गैर परंपरागत वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत के लिए सही नहीं है। बहुत ज़्यादा स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन दिए गए हैं, तो इस प्रकार से आप थोड़ा सा सचेत रहिएगा, जिनका भी पेपर हो, ठीक है। तो हम अगर बात कर ले इसके आंसर की, तो यह आपका क्या होगा, तो याद रखना है चिर अस्थाई। चिर अस्थाई क्या होता है, एक सेकंड साथियों, इसका राइट आंसर होगा आपका प्रकीर्ण विवरण, ठीक है, प्रकीर्ण विवरण हो जाएगा। और प्रकीर्ण विवरण की अगर हम बात कर लें तो ध्यान दीजिएगा, किसी भी वैकल्पिक ऊर्जा स्रोत के लिए पर्यावरण सहायक, नवीकरणीय एवं चिरस्थायी लाभदायक होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको परिकर्ण वितरण के बारे में याद रखना है। भारतवर्ष के किस प्रदेश में कोयला का सर्वाधिक सुरक्षित भंडार है? क्या वह पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश या फिर बिहार, तमिलनाडु है? तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, अर्थात तमिलनाडु इसका राइट आंसर होगा। तमिलनाडु जो है यह भारत के कोयले के सर्वाधिक सुरक्षित भंडार के लिए जाना जाता है, जो कि आप लोग इसको याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे कहते हैं बात, क्या कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहता है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो देखिएगा इसका जो सही नहीं है यह पूछ रहा है हमसे, तो इसको याद रखना है क्या हो जाएगा, तो असम हिमालय जो है यह ब्रह्मपुत्रा नदी जो बिल्कुल गलत है। ब्रह्मपुत्रा नदी कहाँ से निकलती है आपको अच्छे से जानकारी होना चाहिए। देखिए अगर हम बात कर ले इसके बारे में तो याद रखना है आप सभी को, पहला क्या है पंजाब हिमालय। पंजाब हिमालय से क्या निकलती है, तो सिंधु से सतलज नदी, जो कि बिल्कुल सही है। उसके बाद कुमायूं हिमालय, कुमायूं हिमालय से सतलज के से काली नदी निकलती है, नेपाल हिमालय से काली की तीस्ता नदी निकलती है, और अंततः असम हिमालय की हम बात कर लें तो असम हिमालय से आपका क्या निकलता है, ब्रह्मपुत्रा, ब्रह्मपुत्रा तीस्ता से ब्रह्मपुत्रा निकलता है। तो यहाँ डायरेक्ट ब्रह्मपुत्रा दिया गया है, जो कि बिल्कुल गलत है, तीस्ता से ब्रह्मपुत्रा होता है, ठीक है। तो इस तरह से थोड़ा सा आप लोग याद रखेंगे। कहता है निम्नलिखित नगरों में से कौन सा भारत का पिट्सबर्ग कहलाता है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगर चलिए हम इसका बात कर ले उत्तर की, तो यहाँ पे आप सभी लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा, क्या वो राउरकेला है, जमशेदपुर, दुर्गापुर या फिर भिलाई है। तो याद रखना है इसका राइट आंसर होगा आपका क्या, तो जमशेदपुर। जमशेदपुर कहाँ पढ़ते हैं, तो याद रखना है झारखंड में पढ़ते हैं। यह महत्वपूर्ण है, आप लोग इसको याद रखेगा। आगे बढ़ते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है, यह प्रश्न फिर से आपके समक्ष आ चुका है। तो याद रखेंगे यह आपका क्या होगा, पीली क्रांति। पीली क्रांति जो है यह क्या होता है, पीली क्रांति, तो याद रखना है पीली क्रांति इस्पात उत्पादन जो है बिल्कुल गलत है। पीली क्रांति का मतलब क्या होता है, जो कि हम सरसों उरसों का खेती देखते हैं, जो पीला फसल हम जिसको कह सकते हैं अपने शब्दों में, उसे पीली क्रांति कहा जाता है, जो कि इसको आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए सौर परिवार का विशालतम ग्रह है। सौर परिवार का विशालतम ग्रह कौन सा है, तो याद रखना है कई बार ये सब चीज़ क्वेश्चन जो है बताया गया है जब हम शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे थे। तो सौर परिवार में सबसे बड़ा जो विशालतम ग्रह है वह कौन है, तो बृहस्पति है। याद रखना है आप सभी को बृहस्पति के बारे में, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगर हम बात कर ले, कहता है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कतिपय स्थल क्षेत्र के समायोजक हेतु कुछ विलक्षणों के साथ अनुसरण कर, करती है। कैसे करती है थोड़ा समझिएगा, यह प्रश्न थोड़ा आपके लिए टफ है, इसको हम बेहतर ढंग से समझाने का प्रयास करेंगे। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 180 डिग्री देशांतर को। समझना है यहाँ पे अच्छे डिग्री समझ। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो है यहाँ पे 180 डिग्री देशांतर के सहारे प्रशांत महासागर से होकर क्या होती है, गुजरती है, जिसका कारण ही क्या होता है तो एक ही देश में दो तिथियां क्या होती है, बचता है, बनता है। ठीक है, तो इस प्रकार से थोड़ा सा आपको याद रखना है, प्रश्न कहना क्या चाहती है, पूछना क्या चाहती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी की विषुवतीय रेखीय, ठीक है, विषुवतीय रेखीय परिधि है क्या? तो याद रखना है पृथ्वी की विषुवतीय रेखीय जो परिधि है यह आपका क्या है, तो यह आपका हो जाएगा क्या, तो याद रखना है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। अर्थात हम अगर बात कर ले तो क्या होगा, तो हो जाएगा इसका आपका चालीस हजार छिहत्तर किलोमीटर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से थोड़ा सा आप ध्यान रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, कहता है निम्नलिखित में से कौन टर्शियरी युग में निर्मित अल्पाइन पर्वत नहीं है। देखिए टर्सरी युग जब आप ज्योग्राफी को पढ़ेंगे तो उसमें ज्योग्राफी में अलग-अलग क्षेत्र आते हैं, जिसमें हम एक भारत का भूगोल पढ़ते हैं, एक विश्व का पढ़ते हैं और एक भौतिक भूगोल पढ़ते हैं। तो भौतिक भूगोल के अंतर्गत ही जब हम पढ़ते हैं कि सौरमंडल का निर्माण कैसे हुआ, पृथ्वी का निर्माण कैसे हुआ, अपने भारत का निर्माण कैसे हुआ, उसी के सन हम पढ़ते हैं अलग-अलग युग में। ठीक है, अलग-अलग युग में जैसे हम भारतीय इतिहास को पढ़ते हैं तो प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक इस प्रकार से है। उसी तरह से ज्योग्राफी जब हम पढ़ते हैं तो उसके भी अलग-अलग कालखंडों में विभाजित किया गया है। इसके बारे में हम क्या कर रहे हैं तो टर्सरी युग हमसे पूछा जा रहा है। तो याद रखना है टर्सरी युग के बारे में क्या कह रहा है कि निर्मित अल्प अल्पाइन पर्वत नहीं है, यह पूछ रहा है। तो यह आपका क्या हो जाएगा, तो यह हो जाएगा आपका एशिया में अरावली पर्वत जो है। ठीक है, यह क्या हो जाएगा, तो निर्मित अल्पाइन पर्वत नहीं है, याद रखना है। भारत में अरावली पर्वत जो है यह विश्व की क्या है, तो सर्वाधिक प्राचीनतम पर्वत है। तो यहाँ पे महत्वपूर्ण फैक्ट है जो कि आपको याद रखना है किसी भी एग्जाम के लिए, सिर्फ स्टेट के लिए नहीं, किसी भी एग्जाम के लिए यहाँ पे आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देख कहता है सुएज के अनुसार भूपटल की ऊपरी परत कहलाती क्या है? तो सुएज के अनुसार जो भूपटल की ऊपरी परत है वो क्या कहलाती है, तो याद रखना है सियाल कहलाती है। क्या कहलाती है? सियाल कहलाती है, यह आपको याद रखना है। और सबसे ऊपरी परत जो है इन्होंने सियाल, सियाल जो है यही कहलाता है, इसको याद रखना है।
ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। थोड़ा सा यहाँ पे अगर हम बताना चाहें सियाल के बारे में तो सियाल बहुत इंपॉर्टेंट है, समझिएगा। देखिए सियाल जो है एस आई ए एल सियाल हुआ, ठीक है, जिसमें एस का अगर हम बात कर ले तो एस क्या होता है, सिलिका होता है, और आई की अगर हम बात कर ले तो आई से क्या बनता है, तो याद रखना है आई से आपका बन जाता है, एक सेकेंड, इसमें थोड़ा अलग फॉर्मूला के माध्यम से है, ठीक है, सिलिका प्लस एल्युमिनियम पहला, ठीक है, उसके बाद सिलिका प्लस मैग्नीज, उसके बाद क्या बनता है, तो उसके बाद नीचे की जो चीप है, नीचे की जो परत कहलाता है उसको निफ हम कहते हैं, और निफ में क्या होता है, तो निफ जो है निकल और प्लस फेरियम की बनाकर क्या बनता है, तो सिलिका बनते हैं। ये थोड़ा सा आपको अभी समझ में शायद नहीं आ पा रहा होगा और यहाँ पे समझाने में थोड़ा सा हम भी सक्षम नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे पेन अच्छे से काम नहीं कर रहा है। जब थ्योरी क्लास होता तो आपको बेहतर ढंग से इसको समझा पाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चलिए अभी आपको ज़्यादा डेप्थ में जाना भी नहीं है, बस कोशिश करना है कि अपने जितना ज़्यादा अधिक क्वेश्चन को आप अपने पास एकत्रित कर लें, यही आपके लिए फ़ायदा होगा। कहता है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है, तो यह आपका क्या हो जाएगा, तो मानसून पवने, यह क्या है, तो यह आपका सही नहीं है। देखिए मानसून पवने यहाँ पे सही नहीं है तो क्या सही होगा, देखिए वे पवने जो हमेशा एक ही दिशा में और एक स्थान पर चलती है उसको हम क्या कहते हैं, तो ग्री ग्रीवीय पवन कहलाती है। ठीक है, जो कि यहाँ पे आपका ग्रीवीय पवन ना देकर मानसून पवन दिया गया है, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। उम्मीद करते हैं कि चीज़ आपको समझ में आ रहा होगा। देखिए थोड़ा सा आपको यहाँ पे समझना है, बेहतर ढंग से कोशिश मेरा है कि समझा पाए। अगर कोई दिक्कत हो तो प्लीज़ स्किप वीडियो नहीं करना है, अपना रुझान अपना विचार प्रकट कर कर ही जाए तो शायद नेक्स्ट बार देखें ना देखें वो अलग बात है, लेकिन कम से कम उसमें हम परिवर्तन कर पाएँ। ठीक है, तो एक बार अपना उपाय बता दीजिएगा, अपने तरीके आपको कैसे वीडियो चाहिए, क्या चाहिए, ये बता कर ही जाइएगा। ठीक है, कमेंट बॉक्स का प्रयोग जरूर कीजिएगा, आप सभी से रिक्वेस्ट है। निम्नलिखित में से कौन ग्रहीय पवन नहीं है? ग्रहीय पवन की बात की जा रही है तो इसमें क्या हो जाएगा, तो शीतोष्ण अनुसमुद्री जो कि स्वीडन जलवायु से नहीं पड़ता है, तो ये आपका क्या होगा, गलत है। अब हम बात कर लें इसमें कि सही क्या है, तो याद रखना है स्वीडन जो है, स्वीडन में एक टेंगा प्रकार की जलवायु पाई जाती है, जो कि यहाँ पे क्या है, टेंगा प्रकार की जलवायु नहीं है, क्या है, तो सुतेज शीतोष्ण अनुसमुद्रीय जलवायु दी गई है, जो कि बिल्कुल गलत है। आपको याद रखना है स्वीडन जलवायु जब पूछेगा तो क्या आप बताएंगे, तो यहाँ पे आप बताएंगे टेंगा। ठीक है, टेंगा प्रकार की जलवायु वहाँ पे पाई जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा वायुमंडल की परतों का सही अनुक्रम है?
सही अनुक्रम इसमें से बताएं आप सभी लोग कि वायुमंडल का जो परत होता है उसका इसमें सही अनुक्रम इसमें से कौन सा है। देखिए अगर हम बात कर लें इसके आंसर की तो यह आपका क्या हो जाएगा, तो याद रखना है ऑप्शन नंबर सी इसका परि-, परिवर्तन मंडल, समतान मंडल और मध्य मंडल तथा ताप मंडल जो है यह बिल्कुल सच है। ठीक है, यह बिल्कुल क्या है, सही आंसर है। नेक्स्ट हम बात करते हैं वेगनर के महाद्वीप विस्थापन का सिद्धांत स्थापित है, किसमें स्थापित है, तो यह आपका हो जाएगा पर्वत एवं पठारों की उत्पत्ति में स्थापित है। किनका, तो वेगनर महोदय का महाद्वीपीय सिद्धांत जो हम पढ़ते हैं वह किसमें है, तो पर्वत और पठारों में उपस्थित है। ठीक है, समुद्र के सबसे गहरे भाग पाए जाते हैं कहाँ पे, तो याद रखना है प्यारे साथी, समुद्र के सबसे गहरे भाग कहाँ पाए जाते हैं, तो प्रशांत महासागर में पाए जाते हैं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। साथ में यह भी आपको याद रखना है कि विश्व में लगभग क्या है, तो संतावन, ध्यान से देखिएगा, संतावन जो है यह गर्तों में से बत्तीस महासागर क्या है, तो सिर्फ महा प्रशांत महासागर में अकेले है। ठीक है, गर्तों का मतलब होता है क्या, गहराई, तो पूरे विश्व में कितना है, 57 गहराई है, जो कि अकेले प्रशांत महासागर में कितना है, तो 32 है। ये भी आपसे पूछे जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, विषुवत रेखा के निकट स्थान विशेष पर ज्वार भाटा के समय में अंतर होता है, कितने मिनट का कितने घंटों का समय होता है, तो यह आपको याद रखना है कि क्या होता है, तो 24 घंटा 26 मिनट का क्या होता है, इसमें अंतराल देखने को मिलते हैं। ठीक है, ये आप लोग याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं, कहता है शीतोष्ण कटिबंधीय कोनधारी वन जो है यह पाए जाते हैं कहाँ, तो यह आपका कहाँ पाए जाते हैं, क्या यह टुंड्रा प्रदेश में, भूमध्य सागरीय प्रदेश में, या फिर हम यहाँ पे और भी ऑप्शन है देख लेते हैं, टेगा प्रदेश में, मानसूनी प्रदेश में कहाँ पाए जाते हैं, तो यह आपको याद रखना है, यह कहाँ पाए जाते हैं, तो यह आपका कहाँ, तो टेगा प्रदेश में पाए जाते हैं। ठीक है, देखिए टुंड्रा प्रदेश में जो है यह क्या है, तो लाई एवं लाइकेन प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। भूमध्य सागरीय प्रदेश में क्या पाती है, तो मोटी छाल वाले क्या पाती है, तो झाड़ी झाड़ी झाड़ीदार पौधे एक प्रकार से कह सकते हैं वो पाए जाते हैं। और वहीं मानसूनी प्रदेश में जो हम बात कर लें तो मानसूनी प्रदेश में आपका क्या है, सदाबहार पतझड़ प्रकार की चौथी पत्ती भी पाई जाती है। तो इस प्रकार से आप चारों का ऑप्शन का बारे में, विशेषता के बारे में जान गए हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी में से प्रवाहित होती है, तो वह आपका भ्रंश घाटी से जो प्रवाहित होने वाली नदियां हैं वह है आपका कौन, तो नर्मदा नदी। ठीक है, जो कि इसकी उद्गम है कहाँ से, तो अमरकंटक के पश्चिम भाग से इसका क्या होता है, नर्मदा नदी का उद्गम होता है। यह भी आपको याद रखना होगा। पृथ्वी की अपने कक्ष में सूर्य के निकटतम जो दूरी को कहते हैं वो क्या कहते हैं? देखिए, पृथ्वी की अपने कक्ष में, दूसरे के कक्ष में नहीं, पृथ्वी खुद अपने कक्ष में घूम रही है, तो इसके जो सूर्य की जो निकटतम जो दूरी है इसको हम क्या कहेंगे? तो प्यारे साथी याद रखना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो हम कहेंगे उपसौर। क्या कहेंगे? उपसौर इसे कहेंगे, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, कहता है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन क्या है? तो कहता है गोंडवाना कोयला स्तरीय वुटमिनी कोयला, और नेक्स्ट है क्या? तो गोंडवाना कोयला नमी, सल्फर और फास्फोरस से पूर्णतः मुक्त होता है। कौन सा इसमें कथन सही है, यह आपको चयन करना है। चलिए इस पे हम अगर बात कर ले तो यह आपका क्या हो जाएगा? तो याद रखना है ऑप्शन नंबर ए, अर्थात केवल एक सही है। ठीक है, केवल एक क्या है, सही है, इस प्रकार से याद रखेंगे। निम्नलिखित युग्म पर विचार कीजिए, क्या है, तो युग्म पे आप विचार कर लेंगे। हम आगे बात करते हैं तो इसका राइट आंसर जो होगा क्या होगा ये देखते हैं। इसका राइट आंसर होगा साथियों केवल एक। ठीक है, केवल क्या होगा, एक। ठीक है, इस प्रकार से थोड़ा सा आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, एक है अर्थात अमरकंटक क्षेत्र जो बाक्स क्या है, तो बाक्साइट भंडार है, यह आपका सही होगा। थोड़ा इस पे हम चर्चा करना चाहेंगे ताकि आपको दिक्कत ना हो। देखिए क्लास बड़ा हो उससे मैटर नहीं करता है, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। देखिए बॉक्साइट जो है यह क्ले के समान मृत कायम खनिज होता है जिसमें हम एल्युमिनियम का अंश भी पाते हैं। तो इस प्रकार से थोड़ा आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। देखिए जब थ्योरी अगर समय होता है ना तो कसम से बता रहे हैं, थ्योरी आपको ऐसा करवाते हैं, मतलब इतना बेहतर आपका जो सिलेबस का थ्योरी मेरे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है, बनाए हुए हैं, इतना बेहतर था कि आपको कोई भी चीज़ इधर उधर भटकना नहीं पड़ता। इनफैक्ट आपको practice set का ज़रूरत भी नहीं पड़ता। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि समय इतना कम दिया, अचानक फॉर्म भरवाया, अचानक एडमिट कार्ड दे दिया, मतलब समझ ही में नहीं आया किसी को कि क्या किया जाए। तो थोड़ा सा अब क्या किया जाए, आयोग है उसके हाथों में सब चीज़ है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक सेकंड आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित नदियों में से किस एक पर बहुउद्देशीय परियोजना के अंतर्गत टिपकड़ा, टिपकड़पड़ा और नजर बांधित का निर्माण हुआ है। देखिए सीधा सीधी इन शब्दों पे तो उतना गौर नहीं करना है, थोड़ा सा बाद वाले शब्द होते हैं। मेन आपसे पूछ रहा है क्या कि निम्न में से किन नदियों पर बहुउद्देशीय परियोजना, बहुउद्देशीय परियोजना आपसे पूछ रहा है तो सीधा सीधी आंख बंद करके आपको कहाँ लगा देना है, तो याद रखना है आपको लगा देना है महानदी पर। ठीक है, क्योंकि महानदी जो है इनमें महानदी पे ही बहुउद्देशीय परियोजना चलाई जा रही है, जो कि आपको याद रखना है। अब पूछ देगा कि महानदी जो है यह कहाँ है, तो ये सबलपुर से लेकर कहाँ है, 14 किलोमीटर ऊपरी कोर हीराकुंड नामक स्थान पर चलाई जा रही है, यह भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, चलिए इलाहाबाद प्रयाग में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? इलाहाबाद की बात की जा रही है, बेगम हजरत महल होंगे, खान बहादुर खां होंगे, या फिर और भी ऑप्शन यहाँ पे देख लेते हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। कदम सिंह है, लियाकत अली हैं। देखिए प्यारे साथियों, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो याद रखना है यहाँ पे आपका लियाकत अली हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी डी जो है यह बिल्कुल राइट आंसर है, इसको आप लोग अच्छे से याद रखेंगे। अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुआ था तो इलाहाबाद की जो नेतृत्व किए थे लियाकत अली किए थे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं आगे। तो कहता है हुमायूं ने पंद्रह सौ पचपन में दिल्ली पर फिर से अधिकार प्राप्त किया, कैसे किया था और याद रखना है इसके बारे में। तो यह आपको क्या होगा, तो सिकंदर शाह को हराकर किया था हुमायूं और बेगम खां। याद रखिएगा हुमायूं और बेगम खां, बेगम खां बहुत इंपॉर्टेंट है, बेगम खां के बारे में। तो बेगम खां के नेतृत्व में जो बाईस जून पंद्रह सौ पचपन को, ठीक है, क्या हुआ था, तो मुगलों और अफगानों के बीच क्या हुआ था, सरहिंद नामक स्थान पर युद्ध हुआ था, जिसमें कौन हारा था, तो सिकंदर शाह हार गया था और फिर से हुमायूं क्या किया, दिल्ली पर अधिकार कर लिया था। आगे बढ़ते हैं, कहता है कांग्रेस ने अपने किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का अपना ध्येय घोषित किया। बहुत बार बताया गया है, बहुत बार पढ़ाया है, तो यह आपको तो बहुत बच्चा वाला क्वेश्चन है। सबसे पहले तो यह आपका बात कर ले तो इलाहाबाद अधिवेशन हो जाएगा, जो कि कब हुए थे, तो वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में हुए थे, बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं, इसी अधिवेशन में सर्वप्रथम क्या मांग की गई थी, तो पूर्ण स्वराज की बात की गई थी, याद रखिएगा। कहता है किस मुगल सम्राट का राज्याभिषेक दो बार किया गया है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और यह आपका क्या हो जाएगा, तो याद रखना है वह कौन था, तो वह था आपका औरंगजेब। औरंगजेब था जिसको क्या किया गया है, तो दो बार राज्याभिषेक किया गया है, यह आपको याद रखना है। औरंगजेब गद्दी पर कब बैठता है यह भी आपसे पूछे जा सकते हैं, तो याद रखेंगे वर्ष आपको याद रखना है इक्कीस जुलाई सोलह सौ अंठावन को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। औरंगजेब के समय में किस सम्राट नेता ने भरतपुर की स्थापना की थी, तो औरंगजेब के समय में जो भरतपुर के सम्राट, भरतपुर की स्थापना करने वाले जो सम्राट थे वह कौन थे, तो वह थे चू, कौन थे, चूड़ामन थे, चूड़ामन थे, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है क्या, तो कहता है अलाउद्दीन खिलजी ने किस हिंदू शासक को राय रजाई राय रयान की उपाधि दी थी। क्षमा चाहेंगे थोड़ा सा थोड़ा सा।
आप समझ सकते हैं कि मुगलों के समय का जो शब्द होता है थोड़ा टफ होता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यह आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, तो रामचंद्र राय को। रामचंद्र राय राय को याद रखिएगा, मुसलमानों का दक्षिण भारत का प्रथम आक्रामक अलाउद्दीन खिलजी के समय में देवगिरी से शासक रामचंद्र दाव, यह कहाँ के शासक है यह भी आपसे पूछ लेंगे, तो देवगिरी के ये शासक थे। इसको क्या किया गया था? तो अलाउद्दीन खिलजी के समय में द्वितीय देवगिरी अभियान के पश्चात इसको कहाँ बनाया गया था? तो राय रयान की उपाधि दी गई थी, यह आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कहता है निम्न में से कौन सा कथन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रकृति और स्वरूप पर आधारित तर्कसंगत ढंग से प्रकाश डालता है। चलिए इसमें कथन देख लेते हैं ताकि आपको समस्या ना हो। यह हिंदुओं के आक्रोश के शोषण कराने का मुसलमानों का षड्यंत्र मात्र है। यह एक राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए लड़ा गया युद्ध है, या फिर ब्रिटिश अधिकारियों के विरुद्ध अनुशासन और आक्रोश मात्र था जो कि भारतीय सैनिकों द्वारा व्यक्त किया गया था। यह उद्यमिता मध्य वर्ग द्वारा जाने वाला आत्मपरिथा था जो कि जिसमें वे अपने पुराने ओहदा प्राप्त करना कर सकें। तो इसमें क्या राइट आंसर होगा याद रखना है, यह आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बी हो जाएगा। क्या है? तो यह एक राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए लड़ा गया युद्ध था जो कि बिल्कुल सत्य है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, ध्यान दीजिएगा, किस आंदोलन के दौरान मोहनदास करमचंद गांधी नामक एक नेता ने राष्ट्रीय आंदोलन की कमान संभाली थी? बहुत ही सिंपल प्रश्न है कि चंपारण सत्याग्रह के पश्चात ही महात्मा गांधी मोहनदास करमचंद गांधी का आगमन भारतीय राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम में होता है, जो कि आपको बहुत ईजी क्वेश्चन है, इस प्रकार से याद रखेंगे। हड़प्पा संस्कृति से जुड़ा स्थल रंगपुर किस नदी के तट पर स्थित है? तो यह आपका हो जाएगा किस नदी पे है, तो यह याद रखना है, आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, तो मा मादर, ठीक है, मादर नदी पे है। अब पूछ लेगा आपसे मादर नदी कहाँ है, तो रंगपुर स्थान गुजरात के अहमदाबाद जिले में मादर नदी है, इसका इसी के किनारे याद रखिएगा आपको क्या हुआ था, तो हड़प्पा संस्कृति से जुड़ा हुआ साक्ष्य मिले थे। भागवत धर्म का निम्न में से कौन सा दार्शनिक संप्रदाय था? तो यह आपका हो जाएगा कौन सा, तो सांख्य, सांख्य, ठीक है, सांख्य हो जाएंगे, याद रखना है। सांख्य योग बहुत इंपॉर्टेंट है, जब हम आप जब कभी पढ़ने का मौका मिले जीवन में, ऐसे तो आसान नहीं है, लेकिन कभी जीवन में पढ़ने का मौका मिले तो दर्शन शास्त्र को पढ़िएगा। उस दर्शन शास्त्र के अंतर्गत ही यह सांख्य दर्शन आते हैं, जिसके बारे में आपको बहुत कुछ जानकारी प्राप्त होंगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र में उल्लेखित सीता अध्यक्ष किस विभाग के अध्यक्ष थे? महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत डेप्थ में प्रश्न है और यह हो जाएगा आपका कृषि विभाग। ठीक है, क्या हो जाएगा? कृषि विभाग इसका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस मुगल सेनापति ने शिवाजी को वर्ष 1665 में पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य किया था, विवश किया था? देखिए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, तो याद रखना है राजा जयसिंह के द्वारा। वर्ष 1673 में शाइस्ता खां के पराजय के पश्चात औरंगजेब ने क्या किया, तो औरंगजेब जो है यह राजा जयसिंह को दक्षिण का सूबेदार बनाया था और उसके बाद शिवाजी ने दमन के लिए भेजा था। राजा जयसिंह ने क्या किया, तो शिवाजी को पुरंदर के किले पे घेर लिया और 22 जून 1665 को पुरंदर की संधि होती है, जिसमें आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, कहता है निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सर्वप्रथम ब्राह्मणों से जजिया कर वसूल किया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और याद रखना है इसका राइट आंसर जो होगा वो क्या हो जाएगा, तो वह होगा मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा। ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक जो था यह क्या करता है, तो सर्वप्रथम ब्राह्मणों से जजिया कर वसूल करता है, याद रखना है। जजिया कर था क्या, यह भी आपसे पूछे जा सकते हैं, तो याद रखना है जजिया जो था यह एक प्रकार का इस्लामिक जो टैक्स था, ठीक है, जो कि किसको देना होता था, तो गैर इस्लामिक को देना, जो इस्लाम धर्म कबूल कर लेते थे उनको नहीं देना होता था, जो इस्लाम धर्म कबूल नहीं करते थे यह टैक्स उनको देना पड़ता था, ये आप लोग याद रखिएगा। और सर्वप्रथम यह किसके द्वारा शुरुआत किया जाता है यह भी शायद आपसे पूछ ले, तो याद रखना है जब मीर कासिम का भारत पर आक्रमण होता है सिंध के क्षेत्र पर, तभी क्या होता है, तो जजिया कर प्रारंभ किया जाता है मीर कासिम के द्वारा, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसने वर्ष 1947 के कांग्रेस कमेटी की बैठक द्वारा विभाजन के प्रस्ताव के पारित होने को राष्ट्र का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण के रूप में लिया है? देखिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, दम डेप्थ में पूछ रहा है, दम डेप्थ में पूछ रहा है, बहुत ही डेप्थ में पूछ रहा है और यहाँ ध्यान से थोड़ा समझना होगा आप सभी को। इसका अगर हम बात कर ले तो सीधा सीधी होगा डॉक्टर किचलू, सीधा सीधी डॉक्टर किचलू होगा, लेकिन कहना क्या चाह रहा है ये भी आपको समझना होगा। जिस दिन आप क्वेश्चन को समझने लगेंगे अब आंसर अपने आप आप समझ पाएंगे। कहता है वर्ष 1947 के कांग्रेस कमेटी की बैठक द्वारा विभाजन के प्रस्ताव को पारित होने से को राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण के रूप में लिया गया था। यह किस व्यक्ति के द्वारा, तो डॉक्टर किचलू को के द्वारा लिया गया था। ठीक है, एक सेकेंड प्यारे साथियों, एक सेकेंड।
हाँ, doctor Kitchlew is right answer. अगर आपसे पूछ दे डॉक्टर किचलू पूरा नाम क्या है तो याद रखना है डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू ने वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में कांग्रेस कमेटी की बैठक के द्वारा विभाजन प्रस्ताव को पारित होने को क्या कहा, तो राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण के रूप में लिया था, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत के लिए औपनिवेशिक स्व-, स्वराज्य की मांग की थी? किसने की थी, जल्दी से बता दीजिए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और यह आपको याद रखना है किसने ली थी, तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, सर तेज बहादुर सप्रू और जय जयकर के द्वारा किया गया था, ठीक है। तेज बहादुर सप्रू और एम आर जयकर के अगर हम बात कर लें, इनका पूरा नाम एम आर जयकर, ऐसे याद रखिएगा शॉर्ट में, इन्हीं के द्वारा सर्वप्रथम भारत के औपनिवेशिक स्वराज की जो है मांग की गई थी, याद रखिएगा। उसके पश्चात नेहरू कमेटी बनाई जाती है मोतीलाल नेहरू के द्वारा, जो कि वर्ष 1928 में बनाई जाती है, ये भी आपसे पूछा जाएगा। इसी के समक्ष आपको यह भी याद रखना है कि मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में अन्य सदस्य जिसमें एम आर जयशंकर, तेज बहादुर सप्रू और बहुत सारे ऐसे नेता थे जिसमें हम बात करें तो आपका हो गए कौन, तो सुभाष चंद्र बोस थे, जवाहरलाल नेहरू थे, शोएब थे, कुरे और बहुत सारे नेता थे। इन सभी को आप याद रख सकते हैं इस क्रम में। आगे बढ़ते हैं तो कहता है जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में निम्नलिखित में से किसने वायसराय के कार्य परिषद से त्यागपत्र दे दिया था? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और कई बार बताया गया प्रश्न है। देखिए इस पे हम अगर चर्चा करें तो यह आपका क्या होंगे, तो सर शंकर नायर हो जाएंगे, ठीक है। देखिए संजय अगर हम इसकी बात करते हैं तो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान अंग्रेजी अत्याचार से देश में जन आक्रोश की लहर उठ गई थी और इस पश्चात के बाद क्या होता है तो पंजाब में इसी के समय में क्या होता है तो एक प्रकार से कहा जाए तो उपराज्यपाल थे। उपराज्यपाल कौन थे वहाँ के, तो माइकल ओ डायर थे। आपको कई बार ये बताया गया है लेकिन एक बार और बताते हैं। इनके द्वारा किया क्या जाता है तो 13 अप्रैल वर्ष 1919 को अमृतसर के क्या होता है तो एक फील्ड होता है, एक मैदान होता है जिसका नाम क्या था तो जलियांवाला बाग। इसमें लोग क्या कर रहे थे तो मीटिंग कर रहे थे। मीटिंग क्यों कर रहे थे तो याद रखना है अमृतसर के दो बड़े नेता थे, एक जहाँ तक मुझे याद है एक सैफुद्दीन किचलू थे और एक सतपाल किचलू थे, दो नेता थे। इन दोनों को गिरफ्तारी की जाती है। इस गिरफ्तारी के पश्चात इनको छुड़ाने का उपाय करने के लिए यहाँ पे लोग मीटिंग बुलाते हैं, जिसको पता किसको चलता है तो डायर को पता चल जाता है। और डायर क्या कर देता है, इन सभी को उन मैदान में, इन फील्ड में घेर लेता है और सभी पे निहत्थे लोगों पे, जिसमें बच्चे, बूढ़े, महिला सभी थे, और इन पे गोलियां का बौछार कर देता है।
ठीक है, इसमें याद रखिएगा लगभग अंग्रेजों के अगर डाटा की हम बात कर ले तो एक हज़ार लोगों की मरने की बात की गई है। सॉरी, अंग्रेजों की बात कर रहे हैं, कांग्रेस की डाटा के अनुसार, अंग्रेजों के अनुसार अगर हम बात कर ले तो 300 लोगों के मरने की बात की गई है। लेकिन यकीन मानिए इसमें ना 300 लोग हैं ना 1000 लोग हैं, उससे कई ज़्यादा लोग हैं, क्योंकि बैसाखी का दिन था, मेला लगा हुआ था, पूरे मैदान में लोग आते जाते रहे थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से महात्मा गांधी का कौन सा संघर्ष और औद्योगिक श्रमिकों से संबंधित रहा? तो यह सीधा सीधी आपका हो जाएगा कौन सा संघर्ष, तो अहमदाबाद संघर्ष। ठीक है, अहमदाबाद जो संघर्ष रहा है या फिर हम कह लें अहमदाबाद हम आंदोलन के नाम से भी जानते हैं उसे, इस यही जो रहा है क्या रहा है, तो औद्योगिक श्रमिकों के संबंधित था, यह आपको याद रखना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्या, देख लेते हैं। चलिए, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के लिए प्रथम बार वंदे मातरम को नारे के रूप में अपनाया गया था? वंदे मातरम जल्दी बता दीजिए आप सभी को, बहुत बार देखिए अगर हम बात कर ले इतिहास की तो इतिहास इतना पढ़ा है, इतना पढ़ा है कि एक बार प्रीवियस ईयर का जितना आपका शिक्षक भर्ती वाला जितना वीडियो है एक बार जाके playlist चेक कीजिए, कितना डेप्थ में पढ़ा है कि अच्छा से अच्छा आपको संस्था में उतना क्वेश्चन नहीं मिलेगा, उतना फैक्ट नहीं मिलेगा। ठीक है, तो एक बार उसको भी जरूर देखा कीजिए। ऐसा नहीं है कि उस शिक्षक भर्ती के लिए सब शिक्षक भर्ती के लिए है, उसमें से बहुत सारे प्रश्न ऐसे हैं जो कि आपको किसी भी एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। एग्जाम का कोई समय सीमा नहीं होता है और क्वेश्चन का भी कोई समय सीमा नहीं होता है, कोई भी क्वेश्चन कोई भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से इस उद्देश्य से पढ़िएगा कि मेरे काम आए। इसका राइट आंसर जो होगा क्या हो जाएगा, तो यह आपका हो जाएगा वर्ष 1905 में बंगाल विभाजन। ठीक है, इसी समय क्या किया गया था, तो वंदे मातरम का नारा दिया गया था, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से किसके अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी? सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना जो की गई थी वह किसके अंतर्गत की गई थी, तो यह आसान प्रश्न है, रेगुलेटिंग एक्ट वर्ष 1773 के अंतर्गत की गई थी सबसे पहले, याद रखिएगा। और यहीं से क्या होता है, तो हमारे भारतीय संविधान का विकास होता है, ये भी बात आपको याद रखना है। यहीं से होता है हमारे भारतीय संविधान का विकास। ठीक है, जब आप संवैधानिक विकास को पढ़ेंगे ना तो आपको शुरुआत यहीं से करना होगा। ठीक है, ऐसा नहीं है कि वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद करना है, यहीं से संवैधानिक विकास की प्रारंभ होती है। वर्ष 1930 की अगर हम बात कर ले तो कहता है वर्ष 1930 के दशक में देश के विभिन्न भागों में विभिन्न विभिन्न नेताओं द्वारा किसान आंदोलन चलाए जा रहे थे। बिल्कुल सत्य है, उनमें उनके प्रभाव क्षेत्रों में सम्मिलित कीजिए। चलिए देख लेते हैं किस नेता के बारे में बात कर रहा है। सहजानंद सरस्वती हैदराबाद, खुदाई दीमक नाम दक्षिण असम और स्वामी रामानंद बिहार, अब्दुल हमीद खा, ये आपका क्या हो जाएगा। तो सबसे पहले सहजानंद की बात कर लेते हैं, बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति है यह सहजानंद, जिनके बारे में अगर हम बात कर ले तो यह बिहार उत्तर प्रदेश से संबंधित थे, ठीक है। इस प्रकार से थोड़ा सा आप लोग याद रखिएगा। और यह हम अगर बात कर लें इसके राइट आंसर का क्या हो जाएगा तो यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है, ऑप्शन के माध्यम से देख लेते हैं। जब आपका ऑप्शन दिया ही गया है तो फिर विद्वान बनना उचित नहीं होता है। चलिए यहाँ पे क्या हो गया है तो आपका option number B is right answer, ठीक है, बी हो गया आपका राइट आंसर। इस प्रकार से आप मिलान कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, कहता है अर्थव्यवस्था की अधिसंरचना में सम्मिलित है। क्या सम्मिलित है अर्थव्यवस्था की अधिसंरचना में? तो यह आपका हो जाएगा उपयोग सभी, अर्थात ऊर्जा, आयात और बैंक, ये तीनों के तीनों क्या है तो अर्थव्यवस्था के अधिसंरचना में सम्मिलित है। ये आपको याद रखना है, महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं, चलिए कहता है विनिमय दर को ऊंचा रखने के लिए का अर्थ क्या है? तो विनिमय दर को ऊंचा रखने का जो अर्थ है वह सीधा सीधी क्या है तो याद रखना है मुद्रा का अधिमूल्यन करना, ठीक है। विनिमय दर को ऊंचा रखने के लिए सीधा सीधे अगर हम बात कर ले तो विनिमय दर को क्या करना है तो नीचा रखना या फिर नीचा रखना है, ठीक है, नीचा रखना है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, चलिए अंतर्राष्ट्रीय तरलता में सम्मिलित किए जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय तरलता में क्या सम्मिलित किए जाते हैं तो यह आपका हो जाएगा वे समस्त साधन जिनसे अंतर्राष्ट्रीय भुगतान किया जा सके, इसको हम अंतर्राष्ट्रीय तरलता में सम्मिलित बिल्कुल कर सकते हैं। और यह आपको नहीं, मुझे लगता है कि क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जाएगा, ठीक है। ये कब पूछे जाएंगे? जब कोई बीपीएससी मतलब सिविल सर्विस का तैयारी कर रहा हो, जिससे पूछे जाएंगे, वो भी कब? जब मेंस की तैयारी कर रहा हो, मेंस में बैठेगा। इतना टफ में कभी इकोनॉमिक्स नहीं जाता है, या बीपीएससी की हम पीटी की अगर बात कर ले तो उसमें भी नहीं जाता है, कंफर्म है। बहुत दिनों से हम इन चीज़ों को देख रहे हैं, इसलिए हम आपको बता रहे हैं। जो आपसे पूछने की संभावना होगा मैं हम आपको वही बताएंगे। बेफालतू का चीज़ यहाँ पे पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है। कहता है निगमों की प्रतिभूति में लगाई गई राशि का पता साम, सामाजिक लेख के निम्न विवरण से पता चलता है। वह सामाजिक विवरण कौन सी है तो वह आपका है ऑप्शन नंबर क्या, तो राष्ट्रीय आय और उत्पादन विवरण। यही क्या है तो यही है आपका प्रतिभूति में लगाई गई राशि का सामाजिक लेखा विवरण, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कहता है जब भारत जनांकीय संक्रमण की तृतीय अवस्था में प्रवेश करेगा तो क्या होगा? तो यह होगा प्यारे साथियों, क्या होगा, उसके जन्म दर में क्या हो गया, महत्वपूर्ण कमी आएगी। लेकिन यह तो देखने को नहीं मिल रहा है। भारत क्या हो रहा है तो भारत में जन्म दर तो महत्वपूर्ण है और भारत में जन्म दर जो है ये बढ़ते ही जा रहे हैं। अभी वर्तमान में हम अगर बात कर ले तो चाइना को पीछे छोड़ देना ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। और इस प्रकार से यह क्या है तो बहुत दुख की बात है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको याद रखना है। और यहाँ पे अगर हम मेंस की अगर आप बात कर लें कि कोई बच्चे अगर किसी भी एग्जाम की मेंस की बात कर लें, जब उनको आंसर राइटिंग करना हो तब यहाँ क्या लिखिएगा आप, तो याद रखिएगा इस टॉपिक पे आप लिखिएगा कि तीसरी अवस्था में जन्म और मृत्यु दरें नीची हो जाती है, परंतु याद रखिएगा जब किसी देश की औद्योगिक और शहरीकरण की प्रक्रिया साथ साथ चलती हो तो जन्म की क्या होती है, दरें कम हो जाती है। इस प्रकार से आप निष्कर्ष दीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। भारत में बृहद्रथ क्षेत्र का सबसे पुराना उद्योग क्या है? प्यारे साथियों, यह हो जाएगा आपका सूती कपड़ा। बहुत इंपॉर्टेंट है सूती कपड़ा, या फिर हम कह लें कपड़ा उद्योग जो है यह सबसे पुराना संगठित रूप से पुराना उद्योग है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। देखिए अंग्रेजों का सबसे महत्वपूर्ण एक व्यापार था जो कि यही कपड़ा का व्यापार था, अर्थात सूती कपड़ा का व्यापार था। ये भी आप इस प्रकार से याद रख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सार्वजनिक उपद्रव्य सबसे अधिक लाभ अर्जित कर रहा है? देखिए यह आपका क्या हो जाएगा, तो यह आपका हो जाएगा क्या, तो भारत हैवी इलेक्ट्रिक्स लिमिटेड जो है यह क्या है, तो यह आपको याद रखना है सबसे ज़्यादा जो है यह आपका क्या कर रहा है, उप-, सार्वजनिक उपद्रव जो है लाभ अर्जित कर रहा है। कौन, तो यही कर रहा है। भारत एक दोहरी अर्थव्यवस्था मानी जाती है, क्योंकि भारत एक दोहरी अर्थव्यवस्था क्यों मानी जाती है प्यारे साथियों? देखिए तो इसलिए मानी जाती है क्योंकि यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे है आपका क्या, यहाँ उत्पादन में क्या है, तो पिछड़ी तकनीकी एवं उच्च तकनीकी दोनों का क्या है, सह सम्मिश्र अस्तित्व है। इसलिए क्या है, तो भारत दोहरी अर्थव्यवस्था को मानता है। अर्थात हम सीधा सीधी प्रश्न की उत्तर देना चाहें तो कह सकते हैं आप कि भारत जो है यह मिक्स, मिक्स इकोनॉमिक मिक्स अर्थव्यवस्था को मानता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कहता है निम्नलिखित में से किसका भुगतान सरकार द्वारा नहीं किया जाता है। भारत में अगर हम बात कर ले तो भारत के संदर्भ में ही बात करेंगे, जब विश्व की बात करेंगे तो आगे बात करेंगे, लेकिन अभी भारत के संदर्भ में बात करते हैं। कहता है भुगतान सरकार के द्वारा नहीं किया जाता है, तो क्या नहीं, क्या नहीं किया जाता है यह आपको याद रखेंगे, वह हो जाएगा आपका कौन सा, तो सार्वजनिक उपक्रमों के शेयर में। ठीक है, सार्वजनिक उपकरणों के शेयर में जो है यह सरकार के द्वारा भुगतान नहीं किए जाते हैं, याद रखिएगा। एक हॉट मनी या फिर रिफ्यूजी पूंजी वह पूंजी है जिसके अंतर्गत क्या होते हैं प्यारे साथी, तो यह आपको याद रखना है, देश में शरण के लिए हुए शरणार्थी द्वारा जन जमा की गई जाती हो उसको हम क्या कहते हैं, तो उसी को तो हम कहते हैं ना क्या, हॉट मनी कहते हैं। याद रखेंगे रिफ्यूजी हम किसे कहते हैं, जो दूसरे देशों से, जैसे बंजारा, हिंदी शब्द कह लें तो बंजारा उसको कहते हैं। ठीक है, तो बंजारा हम किसे कहते हैं, मान के चलिए जैसे अफगानिस्तान में आप देखेंगे तो जब तालिबानों का आक्रमण हुआ था, जब तालिबान घुसपैठ किए थे, या फिर खास करके अगर बात कर ले आप बांग्लादेश की ओर, तो बांग्लादेश से भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो भा-, अपने भारत में रिफ्यूजी बनकर रह रहे हैं। तो ये सब क्या है? ये सब जो है यह दूसरे देश से शरण लेने अपने भारत में आए हैं और इनके द्वारा जो जमा की गई पूंजी है इसको हम क्या कहते हैं? तो हॉट मनी कहते हैं। ये आप याद रखिएगा। मोड़ पर सीमांत उपयोगिता है। मोड़ पर सीमांत उपयोगिता का तात्पर्य क्या है? तो यह आपको याद रखना है, इसका होगा अधिकतम होती है। मोड़ पर सीमांत की उपयोगिता का तात्पर्य अधिकतम होती है। यदि एक सीधी मांग रेखा एक वक्र रेखा मांग वक्र को स्पर्श करती हो तो दोनों मांग वक्रों में क्या होगा? लोच स्पर्श बिंदु पर होगा। कैसे होगा? तो यहाँ पे सीधा सीधी हम आंसर देना चाहेंगे, वह क्या होगा? भिन्न होगा, अलग अलग होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ज़्यादा टाइम हो रहा है इसलिए थोड़ा स्पीड में हम बढ़ेंगे, क्योंकि आपका क्लास बड़ा हो जाता है, फिर समस्या ये होता है कि आप लोग में पेशेंस नहीं है और आप लोग देखते नहीं हैं। गिफिन वस्तु के लिए इंजिल वक्र क्या है? गिफिन वस्तु ध्यान से सुनना है, गिफिन वस्तु है क्या, ये भी तो हम जानना चाहेंगे आप। तो देखिए गिफिन वस्तु सबसे पहले अगर हम बात कर ले तो यह ऋणात्मक ढाल वाली होगी और गिफिन वस्तु के संबंध में एंजिल वक्र का स्वरूप जो होगा यह ऋणात्मक ढाल वाली होगी। क्यों होगी? क्योंकि ऐसे वस्तु के संबंध में आय बढ़ने का पर वस्तु की क्या होती है, मांग घटती है। इसी प्रकार से हम ऋणात्मक की क्या कह रहे हैं, ढाल कम होने वाली बात कर रहे हैं। प्रोफेसर सेल्यूलसन सेल्यूलसन के अनुसार मांगे के तर्क तर्ककृत सिद्धांत का तीसरा मूल क्या है? प्रोफेसर सेल्यूलस के अनुसार अगर हम बात कर लें मांगों के तर्क तार्किक सिद्धांतों की, तो यह आपका क्या है? तो यह आपका है प्रकट अधिगम सिद्धांत महत्वपूर्ण है। लेकिन इकोनॉमिक्स अगर किसी का है तो खास करके बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं, एक फर्म का संतुलन स्थापित होगा कब होगा? तो यह आपका होगा उत्पादन में द्वितीय चरण में होगा। ठीक है, कोई भी विवेकपूर्ण उत्पादन उस अवस्था में उत्पादन करेगा जहां स्थिर या फिर परिवर्तनीय साधनों का पूर्ण शोषण हो, मतलब पूर्ण शोषण लिया हो और इस प्रकार कुल उत्पादन अधिगम कर लिया हो। ठीक है, तो इस तरह से थोड़ा सा आपको याद रखना है। ठीक है, उम्मीद कर रहे हैं कि चीज़ समझ में आ रहा होगा। देखिए क्वेश्चन बहुत आसान है और आप सबको हमें लगता है कि कई बार ऐसा चीज़ पढ़ाया गया है, इसलिए थोड़ा हम स्पीड में भी बढ़ रहे हैं। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसको आर्थिक लागत कहा जाता है? महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण। किसको आर्थिक लागत कहेंगे? आपके नज़र में कौन सा आर्थिक लागत होता है? तो यह आपका हो जाएगा क्या? मौद्रिक लागत ही आर्थिक लागत कहलाता है। ठीक है, मौद्रिक लागत भी क्या होता है ये भी थोड़ा सा दिक्कत हो रहा होगा समझने में किसी को।
मौद्रिक लागत आर्थिक लागत लेखांत लागत से भिन्न होता है, क्योंकि लेखांत लागत में केवल प्रत्यक्ष और व्यय होता है सम्मिलित, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको मौद्रिक लागत के बारे में याद रखना है। अनाज का मूल्य इसलिए अधिक नहीं है कि लगान दिया जाता है, बल्कि लगान इसलिए दिया जाता है कि अनाज का मूल्य अधिक है। यह कथन किस अर्थशास्त्री का है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या होना चाहिए। ये आपका हो जाएगा कौन सा है, तो याद रखना है रिकॉर्डो का है। रिकॉर्डो का कई बार बताया गया प्रश्न है, पिछले क्लास में भी ये सेम क्वेश्चन आपको बताया गया है। रिकॉर्डो क्या कहते हैं याद रखिएगा, एक महत्वपूर्ण अर्थशास्त्री हैं, इनके द्वारा जो किया गया बात है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनके स्टेटमेंट को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं। कहते हैं रिकॉर्डो क्या कहते हैं, तो ध्यान सुनिएगा। रिकॉर्डो कहते हैं अनाज का मूल्य इसलिए अधिक नहीं है कि लगान दिया जाता है, बल्कि इसलिए कि लगान क्या है, लगान अनाज का मूल्य अधिक है, और इस कथन को रिकॉर्डर के द्वारा बताया गया है, याद रखिएगा। ब्रेटन वुड्स व्यवस्था क्या है? ब्रेटन वुड्स व्यवस्था जो है यह क्या है, तो यह एक स्वर्ण विनिमय प्रमाण है, ठीक है। यह आपको याद रखना है किसके बारे में, तो ब्रेटन वुड्स व्यवस्था के बारे में। प्रथम क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना की गई थी कब? प्रथम क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की जो स्थापना की गई है यह आपको याद रखना है वर्ष 1975। पूरा अगर हम बात कर लें पूरा डेट की, तो यह आपको 1 जुलाई 1975 में की गई थी, याद रखिएगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। किसके अंतर्गत की गई थी, तो रीजनल रूरल बैंक ऑर्डिनेशन के अंतर्गत इसको पारित किया गया था। कहीं पे लिख लीजिएगा, काम आएगा आगे भविष्य में। एक उपभोक्ता के मांग वक्र को निम्न में से किससे प्राप्त किया जाता है? महत्वपूर्ण, ध्यान से सुनिएगा। एक उपभोक्ता, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन जब भी होगा बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इकोनॉमिक्स जो है एक थोड़ा सा कहा जाए तो टेक्निकल एक विषय के रूप में आता है, सबको समझ में नहीं आता है। और यह आपका होगा कीमत उपभोक्ता वक्र। कैसे होगा? मांग वक्र प्रगति इकाई कीमत को प्रदर्शित करता है, जबकि कीमत उपभोक्ता जो है यह वक्र कीमत और को क्या करता है, कुल उपभोक्ता की मात्रा को प्रदर्शित करता है। इसलिए आपका ऑप्शन बिल्कुल ए सही है। आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा आप लोग ज़रूर से अगर अच्छा लगे तो शेयर कर दीजिएगा, विनती है आप सभी से। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, क्लास को पूरा देखिएगा, ठीक है, क्लास को पूरा देखिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। स्वर्णिम युग की अवधारणा दी गई है, स्वर्णिम युग की जो अवधारणाएं दी गई है किसमें दी गई है, तो यह आपका होगा जॉन रॉबिन्सन के द्वारा दी गई है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अपने आर्थिक वृद्धि के सिद्धांत में सुमिस्टर जोड़ देते हैं। सुमिस्टर अपने आर्थिक वृद्धि के जो सिद्धांत है उसमें क्या है, तो शुम्पीटर जो है यह जोड़ देते हैं। किस चीज़ पे जोड़ देते हैं, तो यह है नव प्रवर्तन की भूमिका पर जोड़ देते हैं। किस पे? नव प्रवर्तन की भूमिका पे जोड़ देते हैं। कौन देते हैं, तो यह आपको याद रखना है, यह आपका सुमित सुमिटर देते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और इनके द्वारा कई प्रकार के जांच प्रकार भी किए गए हैं, जिसमें अगर हम बात कर लें तो नई वस्तु का प्रचलन सबसे महत्वपूर्ण है, उत्पादन की नई विधि प्रचलन ये भी महत्वपूर्ण है। इस प्रकार से आप याद रखते हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ें इनके द्वारा जांच की गई है, जिसमें आपको दो चार जानना बहुत ही आवश्यक है। एक घटकीय व्यापार की शर्त का प्रतिपादन किसने किया है? एक घटकीय व्यापार का जिस जो शर्त है इसका प्रतिपादन किसने किया है, तो ये हो जाएंगे आपका प्रोफेसर वाइनर के द्वारा। प्रोफेसर वाइनर ने एक व्यापार के सरल घटकीय शर्तों की अवधारणा प्रस्तुत की है, जो कि आप याद रखिएगा। और आगे बढ़ते हैं तो कहता है अपना महत्वपूर्ण और अपना पसंदीदा जो सब्जेक्ट आ चुका है वह आपका पॉलिटिकल साइंस सिविक्स है, ठीक है। कहता है संघात्मक संविधान का प्रमुख लक्षण क्या है, तो संघात्मक संविधान का प्रमुख लक्षण जो है वो क्या है, वह सीधा सीधी है, क्या है, केंद्र और राज्य की दोहरी सरकारें होगी तभी तो संघात्मक। संघ, संघ का मतलब है कि सिर्फ ना तो केंद्र ना ही राज्य, दोनों मिलकर काम करेगी तभी तो संघ बनेगी। अपने भारतीय संविधान के अनुच्छेद आर्टिकल पहले में यह बात कहा गया है कि भारत जो है यह क्या है, तो भारत जो है संघों का देश है, ठीक है। भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व किससे लिया गया है, तो प्यारे साथियों महत्वपूर्ण है। और यह सरकार क्या है, इसका राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बता दीजिए। सरकार के लिए देखिए भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्व किससे लिया गया है, ठीक है, किसके लिए लिया गया है, क्षमा चाहेंगे किसके लिए लिया गया है, तो यह सरकार के लिए लिया गया है। वही तो हम सोचे किससे लिया गया है, हम पढ़ रहे थे, क्षमा चाहेंगे। तो यह कहाँ से, सरकार के लिए लिया गया है। किस लिए, देखिए दो बात आपको बता दें यहाँ पे, थोड़ा सा समझिएगा, महत्वपूर्ण है। एक अपना फंडामेंटल राइट है, यह क्या है, तो ये हम नागरिकों के लिए हमारे अधिकारों की बात करता है। दूसरा क्या है, दूसरा नीति निर्देशक तत्व है डीपीएसपी जिसको हम कहते हैं। ये क्या है, तो ये सरकार को क्या करती है, राज्य सरकार को के राज्य सरकार के लिए नियमों वहाँ लिखे गए हैं कि हमारे लिए अपने राज्य की जनता के लिए सरकार क्या-क्या कार्य करेगी, ये सभी वहाँ पे लिखे गए हैं, ठीक है, डीपीएसपी में, जो कि महत्वपूर्ण है। दोनों में हमारे अधिकारों का ही बात किया जाता है, लेकिन एक में हमें डायरेक्ट अधिकार मिलते हैं तो दूसरे में सरकार के द्वारा दिए जाते अधिकार हैं, ठीक है।
संसदीय सरकार में कार्यपालिका की वास्तविक शक्तियां किसमें निहित है? संसदीय सरकार की बात कर रही है तो यहाँ पे जो वास्तविक शक्तियां निहित है वह किसमें है, तो वह आपको याद रखना है मंत्रिपरिषद में है। बहुत ही आसान प्रश्न था। प्रथम भारतीय नागरिकता अधिनियम संसद द्वारा कब पारित किया गया है? तो यह पारित किया गया है साथियों वर्ष 1955 में, याद रखिएगा। ठीक है, संसद द्वारा निर्मित नागरिकता अधिनियम वर्ष 1955 में किया गया था, भारतीय नागरिकता अर्जित की के द्वारा। ठीक है, ये भी आपसे पूछे जाएंगे। संपत्ति के मौलिक अधिकार को संविधान के किस संशोधन द्वारा विलुप्त कर दिया गया है? बहुत आसान प्रश्न है और यह आपको याद रखना है, चौवालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत इसको विलुप्त कर दिया गया है। और याद रखना है तीन सौ, तीन सौ एक या फिर तीन सौ क के अंतर्गत क्या कर दिया गया है, तो संपत्ति के अधिकार को विधिक अधिकार बना दिया गया है। ये भी आपसे पूछे जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं तो कहता है राज्य सूची के किसी विषय को राष्ट्रीय हित का विवरण विषय घोषित करने का अधिकार किससे है? राज्य सूची के विषय वस्तु को राष्ट्रीय हित का विषय घोषित करने का जो अधिकार है, क्या वह राज्यपाल राज्यसभा को है, केंद्र मंत्रिपरिषद को है, या फिर आप यहाँ पे लोकसभा राष्ट्रपति को देख सकते हैं। क्या होता है, बहुत बार बताया गया प्रश्न है और आसान क्वेश्चन है। यह आपको याद रखना चाहिए कि जो यह अधिकार होते हैं किसको होते हैं, तो यह प्यारे साथियों आपका हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएंगे, केंद्रीय मंत्रिपरिषद, या फिर हम सीधे शब्दों में कह लें तो यहाँ पे थोड़ा सा बच्चों को परेशान करने का बात की गई है। केंद्रीय मंत्रिपरिषद होगा तो अक्सर बच्चे गलती कर देंगे, क्योंकि किसी भी राज्य के बारे में अगर हम बात कर ले तो लोग वो क्या है, तो वह संसद के पास अधिकार है। अब संसद में भी अगर बात करें तो यहाँ केंद्रीय मंत्रिपरिषद वही यहाँ पे सही कर सकता है जो दिमाग लगाएगा, ठीक है, क्योंकि संसद उन्हीं से बनता है, केंद्रीय मंत्रिपरिषद से ही। चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत के राज्य का भाषा के आधार पर पुनर्गठन कब किया गया है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और यह आपका हो जाएगा कब किया गया है, तो यह याद रखेंगे वर्ष 1955 में, ठीक है। और सबसे पहला कौन सा राज्य था ये भी आपको याद रखना होगा। सबसे पहला कौन राज्य था कमेंट में बताइएगा। सबसे पहले भाषीय आधार पर किस राज्य को का गठन किया गया था, ठीक है। व्यक्ति का वह अधिकार जो उसे सहज ही प्राप्त है, जिसमें उसे वंचित नहीं किया जा सकता और ना ही उसे हस्तांतरित किया जा सकता है, कहलाता है। अभी जस्ट हम अभी को आपको क्या बताएं, अभी तुरंत हम आपको बताएं ये चीज़ क्या हो जाएगा, तो यह आपको याद रखना है प्राकृतिक अधिकार ये कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? प्राकृतिक अधिकार, जो कि हमारे संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत आते हैं। जीवन का अधिकार हम इसको कह सकते हैं अपने शब्दों में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। संसद सदस्यों के अतिरिक्त निम्नलिखित में से किस संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है? देखिए यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसकी हम बात कर ले तो यह होगा महान्यायवादी, जिसको हम अटॉर्नी जनरल कहते हैं। एक प्रकार से यह अपने शब्दों में हम आपको समझाना चाहें तो याद रखिएगा महान्यायवादी जो होते हैं वो केंद्र सरकार के क्या होते हैं, याद रखिएगा विधिक कानून होते हैं, सॉरी विधिक जो सलाहकार होते हैं, केंद्र सरकार की एक प्रकार से वकील होते हैं, ठीक है, इसको आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं तो कहता है अम्बुड अम्बुड्समैन की अवधारणा निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? प्यारे साथियों, यह आपको याद रखना है, लोकपाल लोक आयुक्त से संबंधित है, ठीक है। अम्बुड अम्बुड्समैन जो है, इसकी जो अवधारणाएं हैं यह लोकपाल लोक आयुक्त से संबंधित है, ये आपको याद रखना है। यदि राज्य राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत का क्रियान्वयन नहीं करती है तो उसे पालन कराने के लिए कौन बाध्य कर सकता है? महत्वपूर्ण बहुत ज़्यादा है, याद रखिएगा। और इसका राइट आंसर होगा क्या? तो याद रखना है मतदाता। मतदाता का मतलब क्या होगा? तो जनता, ठीक है, कौन होगा? जनता। क्या करेगा? जब राज्य क्या होगी, राज्य सरकार राज्य के नीति निर्देशक मतलब राज्य के, के लिए कल्याणकारी कार्य नहीं करेगी तो उसको बाध्य कौन करेगा? बाध्य उसको जनता करेगी, क्योंकि जनता ही उसको क्या करी है, चुनकर सत्ता पे स्थानांतरित की है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इन तत्वों में से कौन सा तत्व मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत नहीं आता है? महत्वपूर्ण है, राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत और फंडामेंटल राइट्स की दोनों की बात कर रहा है, तो याद रखना है यह आपका हो जाएगा क्या, तो निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा की व्यवस्था जो है ये हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। वर्ष उन्नीस अगर हम बात कर ले तो तिरानवे, नाइन्टी थ्री, नाइन्टी थ्री जो है तिरानवे संविधान संशोधन के द्वारा यह व्यवस्था की गई थी कि 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे होंगे, बालक होंगे, बालिका होंगी, इनको क्या किया जाएगा, तो निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा दी जाएगी। साथ ही साथ यह भी बात की गई थी कि इनकी स्वास्थ्य की भी क्या की जाएगी, मतलब ख्याल रखा जाएगा। और यह कल्याण, यह कार्य किसका होगा, तो याद रखना है यह राज्य सरकार का भी होगा और केंद्र सरकार के भी होंगे, ठीक है। रूसो के सामान्य इच्छा का तात्पर्य किस भाव से है? देखिए महत्वपूर्ण है, रूसो के जो सामान्य शिक्षा के जो सिद्धांत हैं, सामान्य इच्छा के जो सिद्धांत हैं, यह क्या है, तो याद रखना है यह आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, तो याद रखना है यह होगा वह जो समस्त समुदाय में क्या हो, हित में हो, वही कहलाता है सामान्य इच्छा का सिद्धांत, जो कि रूसो के द्वारा प्रतिपादित किया गया है। राज्य की आवश्यकता तत्व क्या है, राज्य की आवश्यक जो तत्व हैं उनमें क्या-क्या आते हैं, तो याद रखना है उसमें आपका चार तत्व है। वह कौन-कौन है, तो सबसे पहले आपका क्या आएगा, जनसंख्या। एक राज्य कब बनता है राज्य, जब तक उसमें जनसंख्या ना हो तब तक वह राज्य एक राज्य नहीं है, ठीक है।
उसके बाद उस एक राज्य में प्रदेश होना चाहिए, उसके बाद वहाँ का शासन होना चाहिए और सबसे इंपॉर्टेंट बात संप्रभुता होना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि क्या भारत, ध्यान से सुनिएगा, क्या भारत वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले क्या एक राज्य था? तो आप कहिएगा नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि यहाँ जनसंख्या तो था, प्रदेश तो था, शासन तो था, परंतु संप्रभुता नहीं था। ये बात आपको याद रखना है। संप्रभुता का मतलब क्या होता है? संप्रभुता का मतलब यह होता है कि जब वह देश, वहाँ का शासक, वहाँ का जो जनता है, वह स्वयं अपने राज्य, अपने देश के बारे में फैसले लेने में सक्षम हो, उसे हम संप्रभुता कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। कहता है रक्त संबंध से समाज और समाज से राज्य की उत्पत्ति हुई है, यह कथन किस विचारक का है? तो बहुत महत्वपूर्ण है और जिसने पॉलिटिकल साइंस को पढ़ा है ग्रेजुएशन में, जिसने पॉलिटिकल साइंस को पढ़ा है एमए में, वही इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो याद रखना है इसका राइट आंसर जो होगा क्या होगा, तो यह आपका हो जाएगा ऑप्शन डी मेकाइवर के द्वारा। मेकाइवर के द्वारा कहा गया, मेकाइवर का कथन है कि राज्य को समाज से पृथक मानने की त्रुटि जो है यह स्वयं एथेन की स्वतंत्रता को टूटा हुआ विकृत स्मारक माना गया है। किसके द्वारा? तो मेकाइवर महोदय के द्वारा। यह कथन किसका है कि स्वतंत्रता और समानता न हो तो एक दूसरे के विरोधी और न पृथक हो के आदर्श के दो भाग हैं। देखिए यह किसका है, तो यह आपका हो जाएगा हर्बर्ट डीन का। हर्बर्ट डीन के द्वारा कहा गया है। याद रखना है स्वतंत्रता और समानता न तो एक दूसरे के विरोधी है और न ही एक दूसरे के पृथक हैं। ठीक है, यह किनके द्वारा कहा गया है, तो हर्बर्ट डीन के द्वारा। राज्य के कार्यों की परंपरागत विचारधाराओं के अनुसार अनिवार्य तथा ऐच्छिक दो भागों में बांटा गया है, लेकिन वर्तमान समय में राज्य की अवधारणा के अनुसार अनिवार्य और शैक्षणिक का भेद समाप्त हो है तथा समस्त कार्य की अनिवार्य ही मान, माना जाता है कि यह किसने कहा है, किससे संबंधित है। तो यह आपका हो जाएगा किससे संबंधित है, तो यह आपका हो जाएगा किससे, तो लोक कल्याणकारी राज्य। और लोक कल्याणकारी राज्य कहाँ हमें जानने को मिलेगा, कहाँ हमें पढ़ने को मिलेगा, तो डीपीएसपी में पढ़ने को मिलेगा। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत में ही लोक कल्याणकारी राज्य की बात की जाती है। यह कार्य किसका होगा, तो राज्य सरकार की यह दायित्व होगा। राज्य सरकार को संविधान यह, यह एक प्रकार से कह सकते हैं एक आ, काम देती है कि आप लोक कल्याणकारी का काम करेंगे, अर्थात अपने जनता को के हितों के कार्य करेंगे। आगे बढ़ते हैं तो कहता है निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता फांसीवाद में पाई जाती है, तो याद रखना है फांसीवाद, नाजीवाद, ये सब आपको पढ़ना होगा। ठीक है, तो यहाँ पे फांसीवाद की बात कर रहा है और फांसीवाद में क्या हो जाएगा, तो प्रजातंत्र का विरोधी है। यह क्या करता है, फांसीवाद कहता है। आगे बढ़ते हैं, ऐसी शासन व्यवस्था जिसमें संपत्ति व उत्पादन के साधन का पर शासन का नियंत्रण हो, क्या कहलाता है? तो देखिए नियंत्रण होगा और व्यक्तिगत संपत्ति समाप्त होगी और समाज शोषण मुक्त होगा, क्या कहलाएगा? देखिए यह क्या कहलाएगा? तो यह आपका क्या कहलाएगा, याद रखना है, समाजवाद। समाजवाद समाज की बात करता है, ठीक है, स्वयं की बात नहीं करता है। इसीलिए आप देखेंगे द्वितीय विश्व युद्ध, सेकेंड वर्ल्ड वार जब हो रहे थे तो सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद कई विचारधाराओं का उत्पत्ति हुआ। जब आप वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ेंगे तब आपको ये चीज़ पढ़ने को मिलेगा। तो क्यों हुआ था? क्योंकि अमेरिका और कई ऐसे देश थे जो कि पूंजीवाद को मानते थे। उसी समय जापान, चाइना, रूस कुछ ऐसे, सोवियत संघ कुछ ऐसे देश हुए जो कि समाजवाद को मानते थे। तो दोनों में क्या हुआ, टकराव हुए और समाजवाद जो है ये समाज की बात करता था और पूंजीवाद जो है वो पूंजी की बात करता था, अर्थात स्वयं की बात करता था, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको याद रखना है। संयुक्त राष्ट्र संघ के कुल कितने मुख्य अंग हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और लगा दीजिए इस पे एक लाइक आप। इसका सही आंसर जो होगा वो क्या हो जाएगा, तो वो होगा पाँच, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र संघ के पांच अंग हैं। पांच अंग कौन कौन है यह भी जानना महत्वपूर्ण है। तो यह पहला होगा महासभा, उसके बाद सुरक्षा परिषद, न्याय परिषद, तीसरा और चौथा सचिवालय एवं पांचवा जो होगा यह अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय होगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं सोचना है कि अपना जो भारत का सर्वोच्च न्यायालय जो दिल्ली में है यही अंत है, नहीं, ये हमारे भारत के नागरिकों के लिए सर्वोच्च न्यायालय भारत में है। लेकिन अगर अलग-अलग देशों के बीच कोई विवाद होता है, इसका कौन निपटारा करेगा? तो इसका निपटारा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में होगा प्यारे साथियों, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, लॉक ने कितने पुस्तक लिखी है? लॉक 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 ने जो पुस्तकें लिखी है यह अगर मेरे ख्याल से सही सटीक अगर हम बात करें तो याद रखना है यह आपका होगा कितना है, तो यह तीस पुस्तकें लिखी गई है लॉक के द्वारा, याद रखिएगा। और उसके बाद सेकंड ऑप्शन कहता है हॉब्स की किस पुस्तक ने उसे अमर बना दिया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसीलिए हम कहते हैं कि राजनीतिक शास्त्र, राजनीतिक शास्त्र और इतिहास सभी व्यक्ति को पढ़ना चाहिए, किसी का भी विषय हो मैटर नहीं करता, सबको पढ़िए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। हम कह सकते हैं राजनीतिक इतिहास हमें प्राचीन इतिहासों के बारे में, हमें पूर्वजों के बारे में बताती है, तो राजनीति जो है ये हमें अपने दायित्व के बारे में बताती है, अपने कर्तव्य के बारे में बताती है, अपने बारे में बताती है कि हम इस देश में, हम इस राज्य में, हम इस संसार में क्यों आए हैं, किस लिए आए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा क्या हो जाएगा, तो यह हो जाएगा आपका कितना हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, लेवियाथन। लेवियाथन जो है यह हॉब्स के द्वारा लिखित गई पुस्तक है और इस पुस्तक के बाद जो है हॉब्स मशहूर हो गए हैं, याद रखेंगे। अब आते हैं मनु। मनु जो है इनके द्वारा प्रतिपादित राज्य की उत्पत्ति के देवी सिद्धांत में राजा को किसके अधीन माना गया है? मनु कौन है ये भी आपको याद रखना है। तो मनु वही है जो अपने मनुस्मृति, जो हमारे प्राचीनतम ग्रंथ एक प्रकार से कह सकते हैं, साहित्य भी कह सकते हैं, मनुस्मृति। ऐसा कोई भारतीय नहीं होगा जो मनुस्मृति को नहीं जानता होगा। तो मनुस्मृति का जो रचना की है मनु किए हैं। मनु के द्वारा कह रहा है राजा की उत्पत्ति जो है यह दिव्य सिद्धांत में राजा के किसके अधीन माना गया है? तो याद रखना है यह आपको किसके अधीन माना गया है? तो ईश्वर के अधीन माना गया है। किसको? राजा को। मौलिक कर्तव्य को संविधान के किस संशोधन द्वारा कब सम्मिलित किया गया है? तो देखिए काफ़ी ज़्यादा हम थक गए हैं, अब निकल नहीं पा रहा आवाज़, लेकिन पूरा हंड्रेड क्वेश्चन तो करना ही है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो याद रखना है यह आपका होगा चौवालीसवें संविधान संशोधन वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में। भारत के किस कारण से शासन संघात्मक है? तो यह आपका संविधान लिखित है, न्यायपालिका स्वतंत्र है या और भी कुछ कारण है? चलिए देख लेते हैं। संविधान में संघ व राज्य के मध्य शक्तियों का विवरण किया गया है, मंत्रिपरिषद को सामू उत्तरदायी, सामूहिक उत्तरदायी माना गया है। ये इसका राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा? तो याद रखना है संविधान में संघ व राज्य के मध्य क्या है, शक्तियों का विवरण दिया गया है, जो कि सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रांस में तृतीय साम्राज्य का अंत कब हुआ था? देखिए इसका सही आंसर होगा जो कब हुआ था, तो यह आपका हो जाएगा 1870 में। ठीक है, चलिए आगे ज़्यादा हम देर ना करते हुए देखिए एक्सप्लेन करने के लिए इतना है ना कि हम कम से कम 10 क्वेश्चन अगर हम लेकर बैठ जाएं तो 10 क्वेश्चन में हम कम से कम अगर डिस्कस करने लगे तो इसमें हम एक से दो घंटा का क्लास ले लेंगे, लेकिन समय की अवधि को देखते हुए आगे बढ़ना पड़ता है, क्या करें। इटली के एकीकरण के लिए किस रूप से उत्तर, किस इटली के एकीकरण के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी था कौन? तो याद रखना है महत्वपूर्ण यह प्रश्न है और यह आप जब पढ़ेंगे क्लास टेंथ का आपका पहला चैप्टर वहीं पे आपको पढ़ने को मिलेगा। ठीक है, यूरोप में, यूरोप में राष्ट्रवाद, ये आपका चैप्टर का नाम भी बता दिए, आप लोग जाइए बुक है तो ठीक है, नहीं तो गूगल करके पढ़ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसका राइट आंसर जो होगा क्या होगा? तो यह आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या, जॉन मार्टिन के द्वारा। ठीक है, जॉन मार्टिन इसके राइट आंसर होंगे। चलिए उसके बाद स्थानीय अमेरिकी भारतीय लोगों को क्या नाम दिया गया है? तो यह आपका क्या हो जाएगा? तो यह हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो साथ ही अमेर अमेरडिस अमेरडिस कहा गया है, याद रखिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ताशकंद समझौते में भारत और पाकिस्तान के अलावा कौन देश मध्यस्थ के रूप में सक्रिय रहा है? ताशकंद समझौता, और यह आपको याद रखना है यह आपको याद रखना है। क्या हो जाएगा? तो यह आपका होगा चीन रहा है। चीन जो रहा है यह मध्यस्थ, मतलब मध्यस्थ के मतलब बीचे बीच एक कह सकते हैं ना ब्रोकर ना, इधर का भी उधर का भी, दोनों साइड का था। तो इस तरह से आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे थोड़ा सा हम अगर बात कर लें इसके बारे में तो चलिए इसके बारे में ज़्यादा आप नहीं जानिए, कोई काम का नहीं, उतना काम का नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं, उतना काम का जो रहेगा वही हम बता देंगे क्योंकि क्लास ओवर हो, बहुत बड़ा हो चुका है। अमेरिकी स्वतंत्रता को, को स्वीकृति मिली है, कब मिली है? तो याद रखना है यह अमेरिकी स्वतंत्रता को जो स्वीकृति मिली है यह आपका पेरिस की संधि के द्वारा मिली है। ठीक है, याद रखिएगा पेरिस की संधि के द्वारा मिली है। 1873 में पेरिस की संधि हुई थी, ये भी आप याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पुनर्जागरण का आरंभ हुआ है। पुनर्जागरण का आरंभ कहाँ से हुआ है? तो प्यारे साथियों पुनर्जागरण जो हम पढ़ेंगे यह आपका जो आरंभ होता है इनमें से कोई नहीं, देखिए इनमें से कोई नहीं होगा, लेकिन याद रखिएगा आपका कहाँ से हुआ है तो इटली, इटली से मेरे ख्याल से अगर आप वर्ल्ड की बात कर ले तो, लेकिन भारत भी इसमें दिए हुए। अब ये नहीं है यह पूछ रहा है कि पुनर्जागरण काल कब का, एक हम जब वर्ल्ड के पढ़ेंगे तब हम बातें करेंगे, एक अपने इतिहास भारत की पढ़ेंगे तब दो पुनर्जागरण काल हुए थे। तो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, इसलिए इसमें से कोई नहीं होगा, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद अंततः अपना समाप्त होने वाला है क्लास और अंतिम प्रश्न है, और आप लोग जरूर से जोश के साथ इसका उत्तर दे दीजिएगा और एक बार लाइक जरूर ठोक दीजिएगा। साथियों अंग्रेजी प्योर-, प्यूरिटनों द्वारा अमेरिकी उपनिवेश में जाकर बसने का प्राप्त प्रधान कारण क्या रहा है? तो प्यारे साथियों यह आपका कारण जो रहा है शांति में रहने की सुविधा, ठीक है। अंग्रेजी प्यूर-, प्यूरिटनों के द्वारा अमेरिकी उपनिवेश में जाकर बसने का जो महत्वपूर्ण कारण रहा है वो क्या है? तो वह शांति में रहने की सुविधा चाहते थे, इसलिए बसना के कारण था। और इस प्रकार से आपका प्रैक्टिस सेट नंबर जो है सेकंड होता है समाप्त। क्लास कैसा लगा आप लोग जरूर बताइएगा। हाँ थोड़ा सा बड़ा क्लास हुआ होगा, लेकिन यकीन मानिए हर प्रश्न को हम कॉन्सेप्ट क्लियर करने का कोशिश किए हैं ताकि आपको गूगल वूगल ना करना पड़े, ठीक है। प्लीज़ अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर कोई भी गलती हो गया हो, कोई भी त्रुटि हो गया हो तो प्लीज़ अपने कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर प्रकट कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।